नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोहन शर्मा। आज हम बात करेंगे कि भारत के कई सारे इलाकों में, चाहे वो उत्तराखंड हो, himachal प्रदेश हो, हमें इतना ज़्यादा लैंडस्लाइड्स क्यों देखने को मिल रहा है। फिर हम बात करेंगे कि जो हिमालयन बेल्ट है, माउंटेनियस एरियाज़ हैं, उसकी सेंसिटिविटी, उसके फ्रेजाइल इकोसिस्टम के बारे में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले आप स्क्रीन में देखिए कि किस तरह से landslide हुआ है। ये landslide की पिक्चर है, सारी की सारी सड़क ही टूट गई है। कितना ज़्यादा फ्रेजाइल इकोसिस्टम है माउंटेन्स का, स्पेशली हिमालयन माउंटेन्स का, आप देख सकते हैं स्क्रीन में। फिर आप देखिए कि अर्थक्वेक हुआ है और अर्थक्वेक की वजह से सारी की सारी सड़क टूट गई है। ये भी एक चिंता का विषय है। ये देखिए वोल्केनिक इरप्शंस हुआ है। तो आगे अगर हम बात करें कि इसके कारण क्या है, landslide होता क्यों है, तो सबसे पहले तो अर्थक्वेक, फिर आप देख सकते हैं वोल्केनिक इरप्शंस, इसको डिटेल में जानेंगे। अब अर्थक्वेक कैसे, देखिए himachal प्रदेश आप देख सकते हैं बीच में, himachal प्रदेश का जो कलर है वो रेड है, यानी कि himachal प्रदेश में ज़्यादा से ज़्यादा अर्थक्वेक आने के चांसेस है। सिर्फ himachal प्रदेश ही नहीं, जो भी हिमालयन बेल्ट है, चाहे वो अरुणाचल प्रदेश हो, सारी की सारी नॉर्थ ईस्ट बेल्ट जो है वो सेंसिटिव है, वहाँ पे अर्थक्वेक आने के ज़्यादा चांसेस हैं। तो अर्थक्वेक अगर माउंटेन्स में आएगा तो डेफिनेटली वहाँ हार्म होगा, काफ़ी सारे लोगों को नुकसान पहुँचेगा। ये सब जानते हुए भी अगर हम वहाँ पे डैम कंस्ट्रक्ट करें, कुछ ह्यूमन एक्टिविटी करें, तो नुकसान होने के चांसेस ज़्यादा हो सकते हैं। आगे डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले तो कारण के बारे में जान लेते हैं कि landslide होता क्यों है। हैवी rainfall या ड्रॉट्स, ड्रॉट आएगा तब भी पहाड़ कमज़ोर होंगे, माउंटेनियस एरियाज कमज़ोर होंगे। हैवी rainfall होगा और ह्यूमन एक्टिविटी होगी तो डेफिनेटली पहाड़ कमज़ोर होंगे, जिसकी वजह से landslide तो देखने को मिलेगा ही मिलेगा। आगे हम बात करें, देखिए हेल्थ थ्रेट्स क्या क्या हो सकते हैं landslide की वजह से। तो सबसे पहले तो landslide होगा तो डेफिनेटली वो कोई ना कोई इंफ्रास्ट्रक्चर तो हार्म करेगा ही करेगा। अब मान लीजिए वहाँ पे इलेक्ट्रिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है, सभी के घरों में इलेक्ट्रिसिटी तो होती ही होती है। Landslide होगा तो जिसकी वजह से वो इलेक्ट्रिकल इंफ्रास्ट्रक्चर भी डिसरप्ट होगा और वो पानी के साथ मिक्स होके या landslide होगा तो, अ, मर्ज करके वो नुकसान पहुंचाएगा ही पहुंचाएगा। तो ब्रोकन इलेक्ट्रिकल इंफ्रास्ट्रक्चर की वजह से भी हेल्थ थ्रेट्स फेस करने पड़ सकते हैं। गैस भी लीक हो सकती है, सीवेज लाइन्स भी डिसरप्ट हो सकती हैं, जिसकी वजह से इंजरी होगा या कोई बीमारी भी फैल सकती है। Landslide के बहुत सारे बुरे प्रभाव पड़ सकते हैं ह्यूमन के ऊपर। आगे हम बात करें, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि himachal प्रदेश हो गया, उत्तराखंड हो गया, ये डेंजर जोन में है। यहाँ अर्थक्वेक तो आएगा ही आएगा, क्योंकि टेक्टोनिक सिस्मिक एक्टिविटीज़ यहाँ ज़्यादा होती हैं।
अब वो एरिया जहाँ पे वाइल्ड फायर्स ज़्यादा होती हैं या ह्यूमन मॉडिफिकेशन ज़्यादा है, अगर himachal प्रदेश की बात करूँ तो डैम कंस्ट्रक्शन अंधाधुंध हो रहा है, कई सारे प्रोजेक्ट बन रहे हैं, डैम कंस्ट्रक्ट हो रहे हैं, तो उससे क्या होगा, बायोडाइवर्सिटी के ऊपर इम्पैक्ट पड़ेगा ही पड़ेगा और landslide तो देखने को मिलेगा ही मिलेगा। वो एरिया भी काफ़ी वल्नरेबल हो सकते हैं जहाँ पे पहले से ही landslide हुआ हो। अब कई सारे चैनल्स होते हैं, आपने देखा होगा कि सड़कों के किनारे कई सारी नदियाँ बहती हैं। अब उन नदियों का अगर फ्लो रोका जाएगा डैम बनाने के लिए या कोई भी एक्टिविटी करने के लिए, तो जब हैवी rainfall होगा तो वो अपना रूट तो ढूंढेगी ही ढूंढेगी नदियाँ, तो रूट ढूंढेंगी तो सड़कें ही टूटेगी फिर, तो ये भी नुकसान झेलना पड़ेगा। ये देखिए किस तरह से डैम कंस्ट्रक्ट किया गया है, सारा पानी स्टोर किया गया है। तो आज हम बात करेंगे कि डैम कंस्ट्रक्शन की वजह से क्या-क्या प्रभाव पड़ सकते हैं। सबसे पहले तो वेस्ट वाटर। देखिए वेस्ट वाटर तो जनरेट होगा ही होगा, एक नेचुरल फ्लो होता है नदी का जो फ्लो करती रहती है करती रहती है और समुंदर में जाके वो मर्ज हो जाती है। अब जब पानी को स्टोर करेंगे तो उसका हैबिटेट लॉस होगा, कई सारी स्पीशीज़ को लॉस होगा, फिशेस को लॉस होगा, वेस्ट वाटर जनरेट होगा, जिसका रिजल्ट होता है जो पुअर कम्युनिटीज़ होती हैं जो इन नदियों के आसपास रहती हैं उनको भी नुकसान पहुंचता है, उनका जो कल्चर होता है वो एक तरह से एक्सटिंक्ट कर जाता है, लुप्त हो जाता है, तो ये भी देखना पड़ता है। तो फ्रेंड्स ये थी कुछ बातें कि landslide k kaaran क्यों इतना ज़्यादा नुकसान हो रहा है। कारण यही है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा ह्यूमन एक्टिविटी कर रहे हैं, क्लाइमेट चेंज हो रहा है, अभी जो हिमालय है वो एक यंग माउंटेन है, अभी ग्रो कर रहा है, उसकी स्टेबिलिटी नहीं है अभी तक, तो ये सब कारण है जिसकी वजह से landslide हो रहा है। फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you very much.